नमस्कार दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत केस के बाद से लगातार हंगामा मचा हुआ है और वो हंगामा जो है थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। चाहे वो मामला समीर वानखेड़े का हो, चाहे वो नवाब मलिक का हो, चाहे वो परमबीर सिंह का हो। और अब जो नई खबर आ रही है इस मामले में वो काफी ही जोरदार है। और उस मामले में यह है कि महाराष्ट्र में ड्रग्स केस की जांच कर रहे एनसीबी के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े, एक ऐसा नाम जिसको कि हर कोई जानता है, नाम अब छुपा हुआ नहीं है। और समीर वानखेड़े फर्जी बर्थ सर्टिफिकेट को लेकर घिरे हुए हैं। इस बीच उनकी पत्नी क्रांति वानखेड़े ने अपने ट्विटर अकाउंट पर समीर वानखेड़े का एक बर्थ सर्टिफिकेट शेयर किया है और उस बर्थ सर्टिफिकेट हालांकि कुछ देर बाद ही ट्विटर पर शेयर कर दिए गए बर्थ सर्टिफिकेट को डिलीट भी कर दिया गया है। दरअसल हाल ही में नवाब मलिक ने एक बर्थ सर्टिफिकेट की कॉपी शेयर किया था, जिसमें उन्होंने दावा किया था कि बर्थ सर्टिफिकेट समीर वानखेड़े का है और इनके पिता का नाम दाऊद वानखेड़े है और धर्म की जगह पर मुस्लिम लिखा हुआ है। जिसके बाद अब ये समीर वानखेड़े की पत्नी ने बर्थ सर्टिफिकेट शेयर किया। आपको पता ही है कि समीर वानखेड़े पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे थे। ये आरोप क्रूज मामले में एक स्वतंत्र गवाह नहीं लगाए थे और किरण गोसावी के बॉडीगार्ड रहे प्रभाकर सैल ने ये आरोप लगाए थे और दावा किया था कि शाहरुख के बेटे को छोड़ने के लिए 25 करोड़ रुपए की डील की बात हो रही थी और 25 करोड़ में 18 करोड़ में डील फाइनल हो गई थी। 25 में बात स्टार्ट हुई, 18 करोड़ में डील फाइनल हो गया, जिसमें से 8 करोड़ रुपए समीर वानखेड़े को जाना था। ये बातें जो एक गवाह था उसने कही और उसके बाद से हंगामा मच गया और आरोप लगने के बाद केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले ने वानखेड़े का समर्थन किया था और अठावले ने समीर वानखेड़े पर लगाए गए महाराष्ट्र के मंत्री नवाब मलिक के आरोपों को आधारहीन और तर्कपूर्ण नहीं बताया था। यह आधारहीन है और तर्क नहीं है कुछ भी इस आरोप में। उन्होंने कहा कि एक ऐसे दलित अधिकारी को निशाना बनाना सही नहीं है, वो अच्छा काम कर रहे हैं। और दूसरी तरफ समीर पर दूसरी शादी के भी आरोप लगे। एनसीपी की तरफ से समीर वानखेड़े पर अन्य आरोप भी लगाए गए और एक कार्यकर्ता का दावा है कि समीर ने पहले किसी डॉक्टर आयशा से शादी की थी, जो फोटो शेयर की जा रही है वह समीर के कथित निकाह की बात बताई जा रही है। और बता दें कि फिलहाल मरा-, मराठी एक्ट्रेस क्रांति रेडकर समीर की पत्नी है। यानी कि यह मामले में काफी घालमेल हुआ और इसको लेकर के लगातार यह हंगामा मचते रहा है। लेकिन अभी जो ट्वीट करके और फिर उसे डिलीट कर दिया गया तो एक बार फिर से यह हंगामा मचेगा, क्योंकि ये एक ऐसा मामला है जिसमें काफी ज्यादा इशू इन्वॉल्व है। इसमें भ्रष्टाचार इन्वॉल्व है, इसमें धर्म इन्वॉल्व है, इसमें जाति इन्वॉल्व है और सत्ता पक्ष विपक्ष भी इन्वॉल्व है। तो अब देखना है कि समीर वानखेड़े के ऊपर कैसी तलवार लटकती है या समीर वानखेड़े बिल्कुल बेदाग निकल करके बाहर हो जाते हैं, ये तो समय बताएगा। लेकिन हमें लगातार इस मामले पर निगाह बनाए रखनी है, क्योंकि यह मामला सुशांत सिंह राजपूत से जुड़ा हुआ है और समीर वानखेड़े जो कि सुशांत सिंह राजपूत केस से काफी एक्टिव हैं और उन्होंने bollywood के माफियाओं के खिलाफ जंग छेड़ रखी थी और वो सारे जंग अब बहुत ही ज़्यादा एक अलग लड़ाई में बदल चुका है। तो चलिए अगले अपडेट के लिए इंतजार कीजिए, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।